नमस्कार, मैं हो ससी, आए जार्खन की टोप 25 परमुख खबर जानते हैं इसके जबाब में सरकार ने अस्पष्ट किया कि जार्खन में पदोव सेवाओं में सीधी भरतियों के लिए मेरिट कोटे से 40 वा अरक्षित कोटी से 60 परतिसत रिक्तिया भरी जाएंगी सुमबार को अलप सुचित प्रशनकाल के दोवान विधायकों के सवालों पर सरकार की ओर से लिखित जवाब दिया गया बता दे सरकार ने अपने जवाब में कहा कि आरक्षित कोटी की सीटों में अनुचित जाती के लिए 10 अनुचि जण जाती के लिए 26 अत्यांत पिछडा वर्ग सुची 1 के लिए 8 वा पिछडा वर्ग सुची 2 के लिए 6 पर सीटे आरक्षित है वहीं आर्थिक रूप से कमजोर जिसमें SC, ST वा OBC सामिल नहीं है 10 पिदी आरक्षन का प्रवतान है सरकार ने आस पर्ष्ट किया है कि इसी आरक्षन के अनुचित वर्ग सुची 2 का अंदोलन शुरू बेतनमान की मांग को लेकर टेट पास पारा सिश्चो का अंदोलन आई से सुरू हो गया है मांसुन सात्रे के दोरान जारक्षन बिधान सभा के समक्ष अंचन परवाइठे टेट पास पारा सिश्चो ने एक बार फिर सरकार पर ठगने का अरोप लगाते हुए आने वाले समय में आंदोलन तेज करने की धमकी दी है जारक्षन राजे टेट सहायक अध्यापक समय समीति के बैनत तले सुरू हुए इस अंदोलन के पहले दिन पलामू परमंडल के सभी टेट पास सहायक अध्यापकों ने भाग लिया इस दवरान टेट पास सहायक अध्यापक सांग के परदेश संडरक्षन प्रमोद कुमार ने हाल ही में जे एस एसी द्वरान निकाले गए 26 एर एक सहायक अचारे के बिग्यापन में बड़े प्रमाने पत्रोटी होने कारूप लगाते हुए इसे पाराशिक्षकों के साथ धोखा धड़ी बताया वही पाराशिक्षकों की मांग को लेकर ततकाली सिक्षा मंति जगनात मतो की पाल पर पाराशिक्षक सांग के साथ वारता हुई थी जिसमें उन्हें तीन महिने के अंदर बेतन मान देने पर विचार करने के लिए एक कमिटी गठित करने का स्वासन भी दिया गया था बीत मंतिरी ने पेश किया एक गाराः harvest 988 क रूर का अनुपूरक भजट धर्कण बिधान-सभाक कमानसून सत्र जारी है स्वम्वार को बीत मंतिर हमेश्वरो राव ने अनुपूरक पेश किया है बीत मंत्री ने 11,988 क्लोर रुपए का उनुपूरक बैट प्यस किया इन में से उर्जा विभाग को 7,033 क्लोर नगर विकास एवं आवास विभाग को 927 क्लोर गरामिन विकास विभाग को 574 क्लोर एवं महिला बाल विकास एवं समाजिक सुरक्षा विभाग के लिए 333 क्लोर तथा गरिह कारा एवं आपदा प्रमधन विभाग के लिए 587 क्लोर रुपए का प्रधान किया गया वहीं किरिसी पसुपालान एमसा करता बिभाय के लिए 180 कोड़ रुपय के प्रधान किया गया है बता दे कि जहरकन बिधान सबा के मांसुद सत्र में साता पक्ष और बिपक्ष के बीच नियोजन नेतियर परदेश की बीदी बिवस्ता को लेकर खीचतानी चल रही है प्रकास भाई पटल ने एक बार फिर राज के कुड़मी समुदाय को अनसुद जन जाती में सामिल करने की मांग की है बिधान सबा के दूसरे दिन की करवाय अस्थागित होने के बाद सदन से बाहर जै प्रकास भाई पटल ने कहा है कि जहारखन के कुड़मी महतो वर्ष 1931 तक अनसुद जन जाती में सामिल थे उन्होंने यह भी कहा है कि अजादी के बाद TRI की गलत रिपोर्ट के अधार पर कुड़मी जाती के लोगों को अनसुद जन जाती से हटाय कर और ने पिछला वर्ग में सामिल कर दिया गया वहीं पूर्व मंत्री और भाजपा विधाल जा प्रकास भाई पटल ने मुख्य मंत्री हमान सुरें से राज के कुड़मी समाज के लोगों को ओभी सी की जगा अनसुद जन जाती में सामिल करने की मांगी है उन्होंने कहा है कि जार्खन मुक्ती मुर्चा को बनाने और इज़े एक सकती प्रदान करने में कुड़मी समाज के बहुत बड़ा योगदान रहा है रांची में वजरेपात से दो यूकों की मौत राइधानी के बुड़ू अनुमंडल में दो अलग अलग स्थानों में बजरेपात से दो यूक की मौत हो गई जबकि एक यूक और एक महिला का भी रूप से जुलस गए दोनों को बेहतर इलाज के लिए रिम्स भेजा गया पहली घटना दसम फॉल थाना चेतरे के हाजेद में हुई है यहाँ बाइक पर सवार होकर तीन लोग जा रहे थे इसी दोड़न बजरेपात से एक यूक सहदेव अहीर की मौत हो गई जबकि महिला मंजू देवी जुलस गई वही महिला का इलाज रिम्स में चल रहा है वही दूसरी घटना तमार थाना चेतरे के दूलमी गाव में हुई है यहाँ वजरपात की चपेट में आने से मंगल मुंडा नामक यूक की मौत हो गई जबकि अजय महतो नामका सक्त जुलस गया है इड़ी ने विशनु अगरवाल को किया गिरफतार जहारखन के बड़े कारोबारी और निकुलियस मौल के मालिक विशनु अगरवाल को इड़ी ने गिरफतार कर लिया है पुष्टाच के बाद सोमवर्दे रात अगरवाल को गिरफतार कर लिया गया हलाकि अभी तक इसकी अधिकारिक पुष्टी नहीं की गई बतादे जार्खन बंगाल के बड़े जमीन कारोबारी और निकुलियस मौल के मालिक विष्टनु अगरवाल से इडी ने सोम और लमी पुष्टाच की इडी ने जाच में हैरान करने वालता थे पाया है इडी के अधिकारियों के मुताबि बिष्टनु अगरवाल जमीन घुटाले से लभानवीत होने वाले परमुक ब्यक्ती है वहीं बिष्टनु अगरवाल अपने परभाव से अपसरों से मनमर्जी का काम लेते थे राजभावन से लटाये गए तीन विध्यक को दोबारा विधान सभागे पठल पर लाने में पेच हेमान सुरेन के नितित वाली सरकार जारखन विधान सभागे बरतमान मांसुन सत्र के दोरान ही फिर एक बारवने से 32 खत्यान अधारित अस्थाने निती विध्यक वबी सीको 27 परतिस आरक्षन विध्यक और भीडी हिंसा के खिलाप मॉबलिंची विध्यक सदन से पास करा कर राजभावन भेजने की त्यारी में थी लेकिन इसमें एक तक्निकी पेजफास जाने के वज़े से अब वरतमान सत्र के दोरान इसे विध्यान सभागे पडल पर लाने की समोना बेहाद ही कम है पतादे राज़े के संसद्य कारमतिय अलमगीर अलम के अनुसार सरकार विध्यान सभावा से पारी तीनों मौत्पुन विध्यक को राजभावन से लोटाने में तय नियमों का पालन नहीं किया गया है आईसे में जब तक विधान सभा सची वाले के पास राजभोहन से लोटाए गए विधयक उनके संदेश के साथ नहीं पहुंजाते तब तक विधान सभा के पड़ल पर दोबारा विधयक पेस नहीं किया जा सकता है सुभास मुंडा के परिजनों से मिले मंत्री मिथले स्ठाकूर सोमवार को मंत्री मिथले स्ठाकूर मेतक सीपीम नेता सुभास मुंडा के परिजनों से मिले इस दोरान उन्होंने कहा है कि जल्द ही दोस्यों को पूलिस गिरफतार करेगी सरकार IC बेवस्ता कर रही है जिस से इस तरह की खटना न घटे बताद पिछले दिनों अपराधियों की गोली के सिकार हुए माकपा नेता सुभास मुंडा के परिजिनों से मुलकात करने सरकार के मंत्री मिसले स्ठाकूर पहुँचे सुभास मुंडा के नगरी थाना इस्थीत दला दली गाउं पहुचे मंत्री मिसले स्ठाकूर ने परिवार वालो को धान्डस बढ़ाया सुभास मुंडा के पीता लालू मुंडा यम उनके मा से मुलकात के दोरान मंत्री मिसलेश ठाकों ने पुरी खटना के जनकारी ली है इस दोरान सुभाज मुंडा के माता पीता और परिजनों ने परिवार की सुरक्षा के गुहार लगाते यो मंत्री से मुख्य मंत्री हेमांसुरें से मुलकात कराने का अनुरोद किया है सीयम हेमांत ने बिधान सबाब परिशर में किया पोधारोपन जारखनवी धान सबब परिसर में आयोजीत चोहतरवे राजे ब्यापी वन महोसा दोहजार देश कारकरम में मुख्य मंत्री हैमांसुरें सामिल हुए उन्होंने कहा है कि प्राकिर्ती बेवस्थाओं के साथ छेर छार जलवाई परिवर्तन का मुल कारण है इसलिए स्वैम भी पौधे लगाए और दूसरे को भी प्रेरित करे मुख्य मंत्री हमांसुरें ने कहा है कि परदेश में वन महोसो का राजे ब्यापी कारकरम चल रहा है यह कारकरम राजे की अलग-अलग जगोप निरंतर आयोजीत किया जा रहा है इसी करम में आज हम सभी लोग ज़ारकन विधान सबाब परिसर में पुरो की भाती इस वरस भी भी चारोपन कारकरम में उपस्थित हुए है रीन वा बे आज में खर्च होंगे 1119 कोड़ रुपाय ज़ारकन विधान सबाब मांसूर सत्यके दूसरी दिन स्वोमवार को बीत मंतिर आमेसवर वारने चालू वितिये वर्च 2324 के लिए 111988 कोड़ रुपाय का पाहला अनुपूरक बयाट सदन में पेस किया कर्ज पर ब्याज अदागी के लिए 703 कोड़ 80 लाग और इन अदागी के लिए 415 कोड़ रुपाय का परोधान किया है धन्यवाद